आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Devine music में। आज मैं आपको बताऊंगी इस साल विनायक चतुर्थी कब मनाई जाएगी। विनायक चतुर्थी के दिन गणपति बप्पा को इन चीज़ों का भोग लगाएंगे तो आपके सभी संकट दूर हो जाएंगे और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। बोलो गणेश जी भगवान की जय। सनातन धर्म में विनायक चतुर्थी का अधिक महत्व है। हर महीने में चतुर्थी का त्यौहार दो बार आता है। विनायक चतुर्थी के अवसर पर भगवान गणेश की पूजा करने का विधान है। इस बार पौष माह में विनायक चतुर्थी 14 जनवरी 2024 को मनाई जाएगी। मान्यता है कि विनायक चतुर्थी के दिन भगवान गणेश की पूजा व्रत करने से साधक के जीवन में खुशियों का आगमन होता है और सभी संकटों से छुटकारा मिलता है। धार्मिक मान्यता है कि भगवान गणेश की पूजा के दौरान कुछ विशेष चीज़ों का भोग लगाने से गणपति बाबा प्रसन्न होते हैं और पूजा का शुभ फल मिलता है। आइए अब मैं इस विषय में आपको बताऊंगी कि किन चीज़ों को भोग लगाने से गणेश जी भगवान खुश होते हैं। भगवान गणेश को मोदक बेहद प्रिय हैं। विनायक चतुर्थी के दिन गणपति बाबा के भोग में मोदक को ज़रूर शामिल करें। ऐसा करने से बापा जल्द प्रसन्न होते हैं। इसके अलावा गणपति बाबा के भोग के लिए मोतीचूर के लड्डू भी बना सकते हैं। कहा जाता है कि इसका भोग लगाने से प्रेम संबंधों में खुशियों का आगमन होता है। गुड़ का प्रयोग मीठे के तौर पर पूजा पाठ के कार्यों में किया जाता है। विनायक चतुर्थी के अवसर पर भगवान गणेश को गुड़ का भोग भी लगा सकते हैं। गणपति बाबा के भोग में केले को शामिल करना उत्तम माना गया है, इसलिए विनायक चतुर्थी के दिन भगवान गणेश के भोग में केले अवश्य शामिल करें। अगर आपके विवाह में किसी तरह की कोई परेशानी आ रही है तो ऐसे में भगवान गणेश का मालपुए का भोग लगाना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से विवाह के योग जल्द ही बनते हैं। इसके अलावा विनायक चतुर्थी के दिन भगवान को रबड़ी का भोग लगा सकते हैं। इसका भोग लगाने से साधक के संकट दूर होते हैं। अब मैं आपको बताऊंगी विनायक चतुर्थी का व्रत किस प्रकार करना चाहिए। विनायक चतुर्थी व्रत के दिन प्रातः काल स्नान के बाद पीले या लाल वस्त्र पहनने चाहिए और पूजा की चौकी पर पीला कपड़ा बिछाएं और उस पर गणपति की प्रतिमा या तस्वीर स्थापित करें। गणपति की रोली, मोली, जनेऊ, ध्रुवा, पुष्प, पंचमेवा, पंचामृत, चावल चढ़ाएं। भोग में मोदक और मोतीचूर के लड्डू अर्पित करें। हर माह की चतुर्थी तिथि गणपति की पूजा के लिए सर्वोत्तम मानी जाती है। कहा जाता है कि अगर पूरे विधि विधान से पूजा करते हैं तो सारे दुख कष्ट दूर होते हैं, सभी परेशानियां दूर होती हैं और सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। बोलो गणेश जी भगवान की जय, बोलो शिव पार्वती की जय। धन्यवाद।